ESPN cricinfo T twenty time out Hindi में आप सभी का स्वागत है। अगर आप Mumbai Indians के फ़ैन हैं तो समझ सकते हैं आज दिल को बहुत बुरा लगा होगा, क्योंकि उम्मीदें बहुत सारी थी आज जब दिन की शुरुआत हुई थी और Mumbai Indians एक मोमेंटम अपने साथ लेकर आ रहा था। लेकिन अमोल, जो आज मैदान पर हुआ वो हर एमआई फ़ैन के लिए थोड़ा सा तो अनबिलीवेबल होगा, क्योंकि जिस सिचुएशन में टीम पहुंच गई थी, नब्बे विदाउट लॉस था, 103 पर एक का लॉस हुआ और उसके बाद टीम वहां से मैच हार गई।
हम्म।
ऐसा नहीं हो सकता था, क्योंकि जिस मोमेंटम के साथ शुरुआत की थी रोहित शर्मा ने, ईशान किशन ने, अनबिलीवेबल।
हम्म। बिल्कुल, काफ़ी कुछ दाव पर था इस मैच में। आ, मेरे हिसाब से LukhnowSuperGaints और Mumbai Indians दोनों अगर आप देखें तो आ, ये वो ऐसा मैच था वहाँ यहाँ पर अगर आपको जीत मिलती है ना तो आप प्लेऑफ्स की ओर दौड़ पड़ते हैं। आ, ये Mumbai Indians जैसे आपने कहा शुरुआत अच्छी हुई थी पर अंत अच्छा हुआ नहीं।
हम्म।
मेरे हिसाब से थोड़ा सा फिनिशिंग टचेस देने में नाकामयाब रहे,
लेकिन फिनिशिंग टच दिया मोहसिन ख़ान ने।
बिल्कुल।
आप ऐसी रिस्पॉन्सिबिलिटी के समय पर आप आते हैं, आपको पता है कि आपको आखिरी ओवर डालना है, यॉर्कर्स आप बिल्कुल नेल कर रहे हैं और आपके सामने जब इस तरह के हिटर्स हैं, टिम डेविड हैं जिन्होंने करके दिखाया, कैमरन ग्रीन है जिनका इतना बड़ा नाम है, लेकिन उसके बावजूद आप उनको रोकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो इससे पहले कि हम बल्लेबाजी में कहें कि यहाँ ये कमी रह गई, इनकी तारीफ करना बनता है।
बिल्कुल बनता है तानिया। देखिए जैसे आपने पिक्चर डिस्क्राइब किया ना, वो कैमरून ग्रीन एक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर ऑस्ट्रेलिया के लिए, के लिए खेल रहे हैं और तीनों फॉर्मेट्स में खेल रहे हैं। टिम डेविड जो ऑस्ट्रेलिया के लिए खेल रहे हैं और अंतर्राष्ट्रीय cricket खेल रहे हैं। मोहसिन ख़ान एक उभरते हुए यंग इंडियन फास्ट बॉलर जो यूपी के लिए डोमेस्टिक cricket खेलते हैं, वो आकर वो बिल्कुल सटीक ओवर डालते हैं। माने कोई मौका ही नहीं था, ना टिम डेविड के पास वो मौका था ना कैमरून ग्रीन के पास। सारे यॉर्कर के ऊपर यॉर्कर नेल कर रहे थे।
नील,
पहली बॉल जब उन्होंने डाली ना वो डॉट बॉल थी। तो यही यही तो मज़ा है ना टाटा IPL 2023 का, ये मज़ा है कि दो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर्स खेल रहे हैं आपके सामने, पर मैं डोमेस्टिक प्लेयर ज़रूर हूँ पर मैं कम नहीं हूँ यहाँ पर, तो मानना पड़ेगा। और मज़ा इसमें ही है, आईपीएल में ही वो मज़ा आपको देखना मिलता है,
क्योंकि किसी बल्लेबाज को आप गेंदबाजी करें, किसी के स्टैचर को गेंदबाजी नहीं कर रहे हैं। लेकिन जब हम स्टैचर की बात करते हैं तो SuryakumarYadav form of his life बढ़िया बल्लेबाजी कर रहे थे, लेकिन वहां पर यश ठाकुर ने उनका विकेट लिया, पर उससे पहले बिश्नोई अपना काम कर चुके थे। रोहित शर्मा, ईशान किशन आउटस्टैंडिंग टच में दिख रहे थे, उनका विकेट लिया। अब मुझे ये बताइए, जब आप इस पिक्चर को देखते हैं, दोनों में से टर्निंग पॉइंट कौन सा है आपके लिए?
मेरे हिसाब से सूर्य कुमार यादव का विकेट जब गिरा ना, वो थोड़ा सा बिल्कुल टर्निंग पॉइंट था Mumbai Indians के हिसाब से देखें तो, क्योंकि ये पिच थोड़ा सा, मैं ये नहीं कहूँगा कि बहुत मुश्किल था, थोड़ी सी चुनौती थी बल्लेबाज को कि ये नहीं है वानखेड़े वाला पिच नहीं है, 200 215 वाला पिच नहीं था ये, ये बिल्कुल 160 पैंसठ वाला पिच था जहाँ पर थोड़ी सी मदद स्पिनर्स को भी मिल रही थी। और सूर्य कुमार यादव का वहाँ पर खेलना और अंत तक खेलना वो बहुत अहम हो जाता है अगर Mumbai Indians के लिहाज से देखें तो, क्योंकि रन चेज में ना ऐसा प्लेयर आपको चाहिए रहता है जो जो रन रेट को भी ज़्यादा ऊपर लेके ना जाए और you know spinners के ख़िलाफ़ अच्छी बल्लेबाजी करे। तो सूर्य कुमार यादव का मेरे हिसाब से टर्निंग पॉइंट था।
और अमोल, जब हम Mumbai Indians को पिछले दो मैचेस में आपकी और मेरी ये बातचीत हुई है कि चलिए ये बदलाव आया है कि गेंदबाजी में अंतिम ओवर्स में आप बहुत ज़्यादा रन्स नहीं लीक कर रहे हैं, लेकिन आज वो फिर से बदल गया।
हम्म।
आखिरी तीन ओवर में आपने चौवन रन्स दिए हैं और वहाँ से जो सिचुएशन थी वो लखनऊ के हाथों में पूरी तरह से चली गई।
हम्म।
अब यहाँ पे सबसे बड़ा सवाल जो सारी दुनिया जानना चाहती है, जनता जवाब, कि पीयूष चावला जो आपके लिए इतनी अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, उन्होंने चौथा ओवर क्यों नहीं डाला और क्रिस जॉर्डन का जो ओवर था जहाँ चौबीस रन पड़े, क्या कुछ अलग हो सकता था?
मेरे से तो ये ये, ये आप ना सवाल करें तो ही अच्छा है, क्योंकि मुझे तो समझ ही नहीं आया। इस विकेट पर देखिए, इस विकेट पर स्पिनर्स का बोलबाला, आपने पिछले मैच में चेन्नई सुपर किंग्स के खिलाफ ये एक मैच था, वहाँ पर सिर्फ 125 रन बने, वहाँ पे जडेजा ने कमाल करके दिखाया था, KrunalPandya ने भी बहुत अच्छी गेंदबाजी की है पिछले मैचेस आप इतिहास में जाए तो। तो ये तो समझ ही नहीं आया। पीयूष चावला आपके सर्वश्रेष्ठ गेंदबाज है, आपके बेस्ट गेंदबाज है फील्ड पे, वो एक ओवर कैसे कम डाल सकते हैं? और आपने ऋतिक शौकीन को खिलाया कुमार कार्तिकेय के जगह पे, क्रिस जॉर्डन एक फास्ट बॉलर को आपने खिलाया, तो चार फास्ट बॉलर लेके उतरे और दो स्पिनर लेके उतरे, तो left arm spinner Kumar Kartikeya का भी जगह बनता था, पर पीयूष चावला ने चौथी ओवर ना करना मेरे हिसाब से एक बहुत बड़ी गलती हो गई।
और वहाँ से आपके पॉइंट्स भी जो आप
और क्रिस, देखिए क्रिस जॉर्डन ने वो ओवर की, क्रिस जॉर्डन ने वो चौथी ओवर की, उन्नीसवीं ओवर, और कितने 24 रन दिए, 24 रन की ओवर डाली।
चौबीस रन।
हमेशा ये होता है कि जब आप ऐसी गलती करते हो ना तो आपको कहीं ना कहीं वो खामियाजा भुगतना पड़ता है।
हम्म। लेकिन LukhnowSuperGaints यहाँ पर आज कप्तानी पारी की बात हुई, KrunalPandya तीन विकेट्स आपके हो गए थे, उसके बाद स्टोइनिस और कृणाल के बीच में 82 रन्स की पार्टनरशिप हुई 59 गेंदों में।
हम्म
लेकिन उसके बाद वहां तक भी नहीं, मार्कस स्टोइनिस ने जो एक्सेलरेट किया अपनी पारी को, वो बहुत बड़ा फैक्टर रहा आज LukhnowSuperGaints, क्योंकि ऐसा लग रहा कि पिच बदल गई।
हम्म। हाँ, देखो मैंने कहा ना चुनौती वाली पिच थी ये।
हाँ,
ये ऐसी पिच नहीं है आप पैर आगे डाल के आप आ, आप चौके छक्के मार सकें, वैसी वाली पिच नहीं।
टू
तो आपको सोच समझकर क्रिकेटिंग इंटेलिजेंस अपना बरकरार रखकर यह इनिंग खेलनी ज़रूरी थी और एक बिल्कुल आइडियल इनिंग कहते हैं ना, वैसी मार्कस स्टोइनिस ने खेली। नवासी रन बनाए,
सैंतालीस गेंद,
सैंतालीस गेंदों में आठ छक्के लगाए। वो आठ छक्के सारे अंत में नहीं लगाए, पहले भी लगाए।
हम्म।
आते ही उन्होंने पीयूष चावला को एक छक्का लगाया था, क्रॉस बैटेड स्वीप था वो। तो एक आइडियल इनिंग कहूँगा मैं। उसके साथ साथ ना KrunalPandya के साथ वो बहुत सारे दो रन भी भागे।
हम्म।
एक साइड बाउंड्री लाइन बहुत बड़ी थी, तो समझदारी यही थी कि आप ज़्यादा चौके छक्के उस तरफ ना मारे, ग्राउंड शॉट मारकर दो रन ले। वहीं पर क्रिकेटिंग इंटेलिजेंस दिखाया मार्कस स्टोइनिस ने और KrunalPandya के साथ वो बेहतरीन पार्टनरशिप रची। कितने रनों की पार्टनरशिप थी वो? एक सौ एटी टू रन्स की, बयासी बयासी रनों की वो भागीदारी थी।
82 रन्स की 59 गेंदों
वो उस उसने ही नींव रची।
हम्म।
जो लास्ट के तीन ओवर में जो कुछ घटा है ना, वो उस पार्टनरशिप के वजह से घटा है।
बहुत महत्वपूर्ण था आज के मुकाबले में। और उसके बाद क्या हुआ, पॉइंट्स टेबल पर चीज़ें बदली।
हम्म।
उम्मीदें ये थी कि Mumbai Indians आज दो पॉइंट्स अपने नाम करेगा, लेकिन अब Mumbai Indians के लिए कहानी ये है कि अपने अगले मुकाबले में सनराइजर्स हैदराबाद को आपको हराना है और फिर आपकी कहानी दूसरी टीम्स के भरोसे। बेसिकली आप किस्मत को थमा रहे हैं, कह रहे हैं कि भैया हमारे लिए आप कुछ करिए।
हम्म।
और LukhnowSuperGaints ऑलमोस्ट क्वालिफिकेशन तय है, क्योंकि लास्ट मैच अगेंस्ट केकेआर है, पंद्रह पॉइंट्स पर ऑलरेडी हैं, जीते तो सत्रह पर पहुंच जाएंगे।
मज़ा ये आने वाला है, LukhnowSuperGaints के खेमे में गौतम गंभीर है, वो खेलेंगे कोलकाता नाइट राइडर्स के खिलाफ।
अपनी पुरानी।
अपनी ही अपनी ही टीम थी, इसी टीम को वो लेकर इतना बड़ा नाम हो किया गौतम गंभीर ने, उन्हीं के खिलाफ आखिरी मैच खेलेंगे और देखना ये मज़ा आएगा वो वो देखकर। पर अगर आप पॉइंट्स टेबल पर देखें तो रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर, उनको भी चांस है, दो मैचेस उनके बाकी है अभी भी।
हम्म।
और पंजाब के लिए भी एक बड़ी चुनौती है। कल का मैच बहुत महत्वपूर्ण होगा उनका दिल्ली के खिलाफ।
दिल्ली के खिलाफ।
दिल्ली का तो टाटा बाय बाय हो गया है इस आईपीएल में, तो पर पंजाब धर्मशाला में खेलेगी। अगर पंजाब कल की मैच जीतती है तो वो चौदह पर जाएंगी और फिर Mumbai Indians से भी बेहतर नहीं बेहतर नहीं है उनका नेट रन रेट, तो वो Mumbai Indians के नीचे रहेंगी। तो मज़ा आने वाला है ये हफ्ता, मूविंग हफ्ता ये है।
हम्म, पता है आपको मैंने किसी को क्या कहते हुए सुना कि काश मेरा जीवन इतना एक्साइटिंग होता जितना ही पॉइंट्स टेबल है, हर दिन सब कुछ बदल रहा है। But this is the excitement जिसकी हम उम्मीद करते हैं आईपीएल से और वही हमें देखने को मिल रहा है। और आपसे बातचीत करके बहुत अच्छा लगा। Thank you so much Amol.
Pleasure.
आप देख रहे थे ESPNcricinfo T20 time out Hindi.